And welcome back to my YouTube channel Prayag point. दोस्तों, जिसका आप सभी लोगों को बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार था वो आपके सामने आ गया है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये जो नोटिस है 20 दिसंबर को जारी हुआ है, जिसमें आपको जो Ufm mass copy के अंतर्गत परीक्षाएं होने वाली है उनकी centre list जारी हो गई है। जी हाँ दोस्तों, आपका इंतज़ार खत्म हुआ और यहाँ पर centre list जारी हो गई है। इससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। यहाँ पर प्रोफेसर राजेंद्र सिंह यानी Rajju bhaiya university के हर एक अपडेट आपको छोटी से बड़ी अपडेट देखने के लिए मिलती है। तो चलिए हम लोग डिटेल में ये वीडियो देखते हैं और लास्ट तक वीडियो देखिएगा ताकि आपकी centre list क्या है वो है। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा, वहां से ये pdf भी आप लोग Download कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लिखा गया है, परीक्षा समिति के निर्णय अनुसार शैक्षिक सत्र 2021-22 की वार्षिक परीक्षा में सामूहिक नकल यानी Ufm mass copy तथा यूएफएम में आरोपित एवं दोषित परीक्षार्थियों की जो प्रश्न पत्र परीक्षाएं हैं वो दिनांक 23, 24 एवं 26, 27 दिसंबर 2022 को दो पालियों में संपन्न कराई जाएंगी। उक्त परीक्षा से संबंधित समय सारणी एवं निर्धारित किए गए परीक्षा केंद्र विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर अपलोड किए जा चुके हैं। ठीक है, ये सारी चीज़ें आपकी क्या हैं, अब समय सारणी भी अपलोड हो चुकी है। संबंधित समस्त विद्यार्थी उक्त के अवगत हो तथा निर्धारित तिथियों में तय परीक्षा केंद्रों पर समय उपस्थित होकर परीक्षा में सम्मिलित लें, सम्मिलित हों। परीक्षार्थी अपना प्रवेश पत्र विश्वविद्यालय की वेबसाइट डब्ल्यू डब्ल्यू पर से Download कर सकते हैं। तो आपका जो Admit card है वो भी अपलोड कर दिया गया है। अभी इस वीडियो के बाद मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको अपना Admit card download करना है, अगर Download हो रहा होगा तो। ठीक है, इससे पहले नीचे हम लोग देख लेते हैं क्या-क्या इसमें अपलोड किया गया है। तो यहाँ पर आपको मैं जूम करके दिखा देता हूँ सारी चीज़ें क्या-क्या दी गई हैं। तो सबसे पहले आपका यहाँ पर देखिए, सबसे ऊपर साइड में यहाँ पर आपको दिया गया है कोर्स का नाम दिया गया है। उसके बाद में जो आपका कैच है वो दिया गया है, सब्जेक्ट दिया गया है आपका किस सब्जेक्ट में लगा तो पेपर नेम दिया गया है। उसके बाद में यहाँ पर साइड में आप लोग देखेंगे जो है एग्ज़ाम की डेट दी गई है और एग्ज़ाम टाइमिंग दी गई है। ठीक है, एग्ज़ाम की डेट और एग्ज़ाम टाइमिंग, exam date यहाँ पर, टाइमिंग यहाँ पर और शिफ्ट आपकी यहाँ पर दी गई है। तो एकदम क्लियरली आप लोग देखिएगा किस दिन, किस शिफ्ट में और किस टाइम में आपका एग्ज़ाम है। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें यहाँ पर तो BA के स्टूडेंट्स के लिए दिया गया है, जो पार्ट वन के स्टूडेंट्स हैं BA के। तो यहाँ पर देखिए BA part one के जो स्टूडेंट्स हैं इनका जो सब्जेक्ट है जिनका ancient history, culture and archaeology, ये सब्जेक्ट है आपका। पेपर नेम यहाँ पर देखिए दिया गया है early civilization of India and world. तो यहाँ पर ये जो पेपर है वो 24 तारीख को होने वाला है, 24 दिसंबर को। टाइम दिया गया है, एग्जाम टाइम आपका एक बजे से लेकर के तीन बजे तक, यानी कि दोपहर में एक बजे से लेकर के तीन बजे तक आपका एग्ज़ाम है और शिफ्ट ये आपकी सेकंड शिफ्ट है। तो इस प्रकार से यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। मैं नीचे इसको स्क्रॉल करके दिखा रहा हूँ आपको, जितने सारे यहाँ पर दिए गए हैं आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। किस दिन आपका कौन सा पेपर है वो इसमें से नोट करके बाकायदे आप अपने पास लिख लीजिए, ताकि फिर से आपको ये Pdf खोलने की ज़रूरत ना पड़े। मैं एक एक करके दिखा रहा हूँ, वैसे आप लोग ये Pdf download भी कर सकते हैं, कहीं मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, वहाँ से जाकर डाउनलोड आप इसे कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर सारी चीज़ें हैं, सारे कोर्सेज़ के आपको दिए गए हैं। तो मैंने एक का करके दिखा दिया है आपको कब क्या है, तो आप लोग सारी चीज़ें यहाँ पर देख सकते हैं। एक एक का बताऊंगा तो बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा, इसको मैं जितना जूम हो सकता है मैं आपसे कर दे रहा हूँ। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, जहाँ पे भी आपका जो पेपर है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ से स्टार्ट होता है आपका BA पार्ट सेकेंड, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट होता है BA पार्ट सेकेंड का। BA पार्ट सेकेंड में यहाँ हिस्ट्री, एंशियंट हिस्ट्री में जिसका political history of India from AD यहाँ पर डेट दी गई है, ठीक है। और ये भी 24 तारीख को है, 1 बजे से लेकर के 4 बजे तक, इनके लिए 3 घंटा समय, 1 बजे से लेकर 4 बजे सेकंड शिफ्ट ये भी है। तो ये BA पार्ट सेकंड वालों के लिए है। नीचे हम लोग स्क्रॉल करके देखते हैं, यहाँ पर सारी चीज़ें आप लोग देख सकते हैं। जो भी आपका सब्जेक्ट है, जिस सब्जेक्ट में back paper UFM mass copy लगा था उसका आप डेट देखिए और उसको नोट डाउन कर लीजिए कि इस तारीख को इतने बजे से लेकर के आपका पेपर है, ठीक है। बार बार आपको Pdf खोलने की ज़रूरत ना पड़े। तो यहाँ पर BA पार्ट थर्ड वालों का भी देख लीजिए, एक का इसमें भी बता देते हैं, पहला इसमें भी एंशिएंट हिस्ट्री से ही स्टार्ट है। तो एंशिएंट हिस्ट्री में सारे पेपर जितने भी आपके होते हैं उन सभी का है, ठीक है। तो ये भी आप लोग यहाँ से देख सकते हैं। नीचे हम लोग अगर स्क्रॉल करके देखें तो नीचे आपका Bcom का यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। Bcom में जो पार्ट वन के स्टूडेंट्स हैं, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, इनका आपका सब्जेक्ट का नेम है और जो पेपर नेम है बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन ही है। इनका भी 24/12 से लेकर के जो टाइमिंग है इनके लिए, ये यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, टाइमिंग है 9 ए एम से लेकर के ग्यारह ए एम तक, यानी सुबह 9 बजे से लेकर 11 बजे तक फर्स्ट शिफ्ट में ये है। फर्स्ट शिफ्ट यानी आपकी चलेगी 9 से 11 तक, उसके बाद सेकेंड शिफ्ट आपकी 1 बजे से स्टार्ट होगी। तो ये यहाँ से आप लोग देख सकते हैं। दूसरी चीज़ हम लोग नीचे स्क्रॉल करके नेक्स्ट कोर्सेज़ की देखें अगर तो यहाँ पर बीएससी पार्ट वन जो मैथमेटिक्स के स्टूडेंट्स हैं या फिर किसी में सब्जेक्ट पेपर आपके सामने दिया गया है, यहाँ पर बीएससी बायो या बीएससी मैथ नहीं लिखा गया, लेकिन यहाँ पर जो मैथमेटिक्स वाले हैं यहाँ पर दिया गया है, आपका सब्जेक्ट नेम के नीचे आप देखेंगे वहाँ पर दिया गया है। तो बीएससी पार्ट वन में जो स्टूडेंट्स हैं जिनका मैथमेटिक्स है और डिफरेंशियल जो आपका कैलकुलस है और इंटीग्रल कैलकुलस है, इसके लिए एग्ज़ाम है ये आपका छब्बीस तारीख को है, ठीक है। ये एग्ज़ाम आपका सब छब्बीस को है, सेकेंड शिफ्ट में है या फर्स्ट, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। तो ये आपका फर्स्ट शिफ्ट में यानी कि नौ बजे से लेकर के ग्यारह बजे तक सुबह, ठीक है। वहीं अगर हम लोग बात करें, यहाँ पर एक बात कर लेते हैं बीएससी पार्ट वन जो बॉटनी यानी बीएससी बायोलॉजी के स्टूडेंट्स उनका बॉटनी का जिन भी जिन भी छात्र छात्राओं का एग्जाम है उसमें फर्स्ट पेपर जो बॉटनी का है पार्ट वन के लिए microbiology and plant plant pathology के लिए है, ये भी छब्बीस तारीख को है, ठीक है। छब्बीस तो को है, जो है आपका टाइमिंग जो यहाँ पर दिया गया है एक बजे से लेकर तीन बजे तक है, यानी सेकेंड शिफ्ट में है। तो इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, जो भी जिसका पेपर है, फिजिक्स केमिस्ट्री केमिस्ट्री जो भी आपका पेपर है। देखिए केमिस्ट्री के यहाँ पर तीन पेपर होंगे तो सभी का नाम यहाँ पर दिया गया है। फंडामेंटल केमिस्ट्री आपका होगा, जो भी है ऑर्गेनिक है, इनऑर्गेनिक है, जो भी आपका है, यहाँ पर सारी चीज़ें दी गई हैं, आप उसको नोट डाउन कर लीजिए। जो भी सब्जेक्ट में आपका यूएफएम लगा है उसी दिन आपका पेपर है और अपना पेपर आप दे सकते हैं जा करके। तो यहाँ पर सारी चीज़ें जारी कर दी गई हैं। देखिए ये time table आपका यहाँ पर आ चुका है। तो ये है सारी चीज़ें बीएससी पार्ट सेकंड के लिए जूलॉजी का है, सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। आप लोग एक एक करके मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, यहाँ से क्लियर हो जाए ताकि आपको कोई चीज़ डाउट में ना रहे। सो ये इतनी सी चीज़ें हैं आपके लिए जो यहाँ पर दिया गया है। अब इसमें देखिए जो भी स्टूडेंट्स हैं, ये ऊपर था आपका जो टाइम डेट time table था और आपका पेपर नाम था, सारी चीज़ें थी। अब यहाँ से जो आपका है ये Exam centre list भी जारी की थी। मैंने कहा था कि किसी की भी बात में आप मत पढ़िए, जैसे ही 20 को आज 20 है तो आपको बताया था मैंने कि 20 को आपकी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी और यहाँ पर क्लियर भी हो रही हैं। यहाँ पर आपका Exam centre list भी जारी कर दिया गया है, जो भी स्टूडेंट्स थे यूएफएम के एनुअल एग्जामिनेशन के, उनका centre list भी जारी किया गया है। तो यहाँ पर exam centre and nodal name, exam centre यानी कि ये आपका Exam centre है और यहाँ पर दिया गया है इंस्ट, जो आपके यहाँ पर दिया गया है इंस्ट नेम। इंस्ट नेम मतलब कि जिस कॉलेज में आप इन्वॉल्व थे, जिस भी कॉलेज में आपका एडमिशन था, यहाँ पर दिया गया है। इतने सारे कॉलेजों का यहाँ से ले करके, यहाँ से आप लोग देख सकते हैं ये कुलभास्कर से स्टार्ट है, कुलभास्कर आश्रम पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज से स्टार्ट है। और यहाँ पर आपका, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर आपका यहाँ तक यानी कि ये यहाँ तक घनश्याम उर्वशी महाविद्यालय फूलपुर, यहाँ तक आपका जो Exam centre है इतने सारे कॉलेजों का ये यहाँ पर लगा है। इसमें आपका कॉलेज का नाम देख लीजिए, कौन सा आपका कॉलेज है। अगर इसमें से आपका यहाँ तक में आपका कॉलेज है तो आपका जो centre है वो यहाँ पर लगा गया है यूनाइटेड इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट, ठीक है, ये आपका यहाँ पर लगा गया है, आपका यहाँ पर दिया गया है सारी चीज़ें। नैनी प्रयागराज जो भी है यूनाइटेड इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट में आपका centre लगा है। अगर आपका इतने सारे कॉलेजों में से कोई आता है तब बहुत सारे इसमें कॉलेज के नाम दिए गए हैं, सारे नाम हैं, आप लोग यहाँ से देख सकते हैं। नेक्स्ट जो centre है वो आपका लगा गया है सम, लगाया गया है शंभूनाथ इंस्टीट्यूट ऑफ लॉ जो है झलवा प्रयागराज में। और इसमें जो आपके कॉलेज के नाम है यहाँ पर साइड में ये सारे दिए गए हैं। यहाँ पर अपना कॉलेज देखिए और कहाँ आपका centre लगा है वो देख लीजिए। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ से देखने के लिए मिल जाएंगी। तो जो, जो आपका झलवा में centre लगा है जो शंभूनाथ इंस्टीट्यूट में, वहाँ लेकर के यहाँ तक, यहाँ तक यानी कि केपी उच्च शिक्षा संस्थान के जो स्टूडेंट्स हैं यहाँ तक के लिए लगा है, ठीक है। जो ये कॉलेज है आपका केपी उच्च शिक्षा संस्थान जो आपका झलवा में है, यहाँ तक के आपके जो है वहीं लगा है शंभुनाथ इंस्टीट्यूट में। दूसरा आपका यहाँ पर खुद जो है प्रोफेसर राजेंद्र सिंह Rajju bhaiya university campus में जिन भी छात्र छात्राओं का लगा है उनके नाम यहाँ पर दिए गए हैं। पहली चीज़ तो ये समझ लीजिए कि जो यूएफएम वाले स्टूडेंट्स हैं वो एकदम सतर्क रहें ताकि आपका जो एग्ज़ाम है अच्छा जा सके। पढ़ाई आप एकदम बेहतरीन कर लीजिए, रिवीजन भी अच्छे से कर लीजिए। सेंटर देख रहे हैं कहाँ कहाँ पर लगाया गया है, आप लोगों को सारी चीज़ें बताए बताए दे रहा हूँ मैं यहाँ से, फिर बाद में नहीं कहना कि कुछ भी बताया नहीं आपने, क्लियर नहीं हो रहा है, तो एक एक चीज़ें समझ लीजिए। तो यहाँ पर सेंटर नाम दिया गया है, इसके सामने यहाँ से लेकर के जितना भी मैं नीचे स्क्रॉल करूँगा उन सभी कॉलेज का सेंटर इस कॉलेज में लगाया गया है, यानी कि मेन कैंपस में जो आपकी मेन कैंपस है आपके कॉलेज का, वहाँ पर आपका एग्ज़ाम लगा है। तो आप अपना यहाँ पर कॉलेज का नाम यहाँ देख सकते हैं, जो भी कॉलेज का नेम अगर यहाँ पर आपका आता है तो आपका सेंटर यहाँ तक, यानी कि यहाँ तक में आपका जो है बाबू बसंत लाल महाविद्यालय, यहाँ तक आपका अगर किसी भी इसमें से आता है तो आपका मेन कैंपस में लगा है। दूसरा है यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, दूसरा सेंटर जो है महात्मा गांधी कॉलेज फतेहपुर, तो ये फतेहपुर की तरफ से है। फतेहपुर जो डिस्ट्रिक्ट के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए जो भी कॉलेज इसमें आते हैं नीचे दिया गया है, सारे कॉलेजेस के नाम यहाँ पर दिए गए हैं, आप लोग देख सकते हैं। अगर आपका कॉलेज आता है इनमें से तो आपका सेंटर वहाँ पर लगा है महात्मा गांधी कॉलेज फतेहपुर, ठीक है। तो ये यहाँ पर ज्वाला प्रसाद डिग्री कॉलेज जो नारायणी फतेहपुर है, जो भी आपका कॉलेज है अगर इनमें से तो आपका वहाँ सेंटर लगा गया है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कौशाम्बी की, क्योंकि इसके जो प्रोफेसर राजेंद्र सिंह Rajju bhaiya university के फोर डिस्ट्रिक्ट हैं तो सभी के कॉलेज अपने डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट में ही लगाया गया है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो जो पहली चीज़ तो है बीएम महाविद्यालय भरवारी कौशाम्बी, इसका जो सेंटर है यहाँ पर लगाया गया है बीएम महाविद्यालय भरवारी कौशाम्बी। पहले तो इन स्टूडेंट्स का यही है। तो इसके नीचे तक हम लोग जहाँ तक मैं स्क्रॉल करके आपको बताऊँगा, जहाँ तक दिया गया वहाँ तक आपका सेंटर यहाँ पर लगाया गया है बीएम महाविद्यालय भरवारी कौशाम्बी कॉलेज में। तो यहाँ से स्टार्ट है आपका, यहाँ से आपका स्टार्ट है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ से स्टार्ट है और यहाँ से लेकर के नीचे तक मैं जहाँ तक स्क्रॉल करके आपको बता रहा हूँ यहाँ तक, यानी कि रिद्धि सिद्धि कॉलेज, ये रिद्धि सिद्धि कॉलेज जो है हायर एजुकेशन भरवारी, यहाँ तक का जो सेंटर है वो आपका लगा है इस कॉलेज में, यानी बीएम महाविद्यालय भरवारी कौशाम्बी में, ठीक है। नीचे अगर स्क्रॉल करके मैं आपको बताऊँ, नेक्स्ट जो सेंटर है वो जो आपका लगा है, यहाँ पे मैं आपको बता दे रहा हूँ, हाँ ये यहाँ से लेकर के जो रिद्धि सिद्धि के बाद से लेकर के M D P G college Pratapgarh, या प्रतापगढ़ के लिए कौशाम्बी का जो सेंटर था वो मैंने बता दिया कहाँ पे लगा है, भरवारी में लगा है। एम डी पी जी जो कॉलेज है प्रतापगढ़, यहाँ पर सेंटर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ से लेकर के जो प्रतापगढ़ के कॉलेज हैं उन सभी का सेंटर यहाँ पे लगा है, ठीक है। जहाँ पे ज़्यादा स्टूडेंट्स है, देखिए प्रतापगढ़ के बस एक ही सेंटर है आपका, सभी जितने भी स्टूडेंट्स हैं M D P G college Pratapgarh, तो यहाँ पर लगा गया लगाया गया आपका सेंटर, जितने भी प्रतापगढ़ के स्टूडेंट्स हैं उनका सेंटर यहाँ पर है। प्रयागराज में कई सारे दो तीन सेंटर हैं आपके, तो वहाँ पर आप लोग मैंने बता दिया जितने भी हैं। एक तो प्रोफेसर राजेंद्र सिंह मेन मेन कैंपस में है, एक आपका शंभुनाथ इंस्टीट्यूट में है और एक यूनाइटेड में है, ठीक है। और जो कौशाम्बी का सेंटर है वो आपका लगाया गया है भरवारी में, ठीक है। जो कौशाम्बी के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनका सेंटर जो लगाया गया है भरवारी में। जो फतेहपुर के स्टूडेंट्स हैं, फतेहपुर के कॉलेज हैं, उनका जो सेंटर लगाया गया है महात्मा गांधी कॉलेज फतेहपुर में। तो ये सारी चीज़ें देखिए मैंने आपकी क्लियर कर दी हैं। अपने दोस्तों तक ये वीडियो ज़रूर से ज़रूर शेयर करें, क्योंकि इसमें बहुत सारी कन्फ्यूज़न भी क्रिएट होने वाली है। तो आप लोग बिल्कुल भी घबराइए नहीं। नेक्स्ट वीडियो में जो भी आपका डाउट होगा आप कमेंट में कीजिएगा। कल हम लोग इस पर फिर से भी चर्चा करेंगे, समय निकाल कर मैं आपको फिर से एक बार क्लियर कर दूंगा क्या-क्या चीज़ें आपको यहाँ पर हैं, तो सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। By the way admit card भी आपका बहुत जल्दी आ जाएगा, क्योंकि अभी कई सारे स्टूडेंट्स ने मैसेज किया था Admit card नहीं जारी हो रहा है। फिर से आपको बता दे रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको, या फिर आप लोग टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो जाएंगे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन वहाँ पर भी मैं इसको अपलोड कर दूँगा, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। बाय the way आपको लिंक मिलेगा, वहाँ से डायरेक्ट जाकर आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में यही आप सभी लोगों को बताना था कि आपका सेंटर कहाँ पे लगा है Ufm mass copy वालों का, और आपकी डेट एग्ज़ाम क्या है, टाइमिंग क्या है, पेपर क्या है, वो सारी चीज़ें क्लियर ही हो गई होंगी। अगर फिर भी आपको कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में अपना डाउट ज़रूर छोड़िए, मैं उसका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूँगा। सो फ्रेंड्स, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।